नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है LODHAJI CLASSES के BA प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, BA, BSc और BCom के सेकेंड ईयर वाले छात्रों के लिए Foundation Course के अंतर्गत english language Foundation Course में जो है दोस्तों आज एक और नए टॉपिक से संबंधित कुछ एमसीक्यू क्वेश्चन आंसरों पर हम डिस्कस करने वाले हैं। टॉपिक का नाम है नोटिस राइटिंग। जी हाँ दोस्तों, नोटिस लिखते वक्त किन किन जो है सावधानी, कौन कौन सी सावधानियां रखनी पड़ती है, कौन कौन से कीवर्ड यूज होते हैं, या समग्र रूप से अगर हम ये माने कि नोटिस राइटिंग वाले टॉपिक से रिलेटेड किस किस प्रकार के क्वेश्चन जो है एग्जाम में देखे जाते हैं या आने की उनकी संभावना ज्यादा होती है, तो ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसरों पर आज के हम सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं अपना आज का सेशन। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं वन बाय वन अर्थात कि टॉपिक वाइज टॉपिक में आप लोगों को एमसीक्यू क्वेश्चन आंसर आप में आपको प्रोवाइड कर रहा हूं, जिसमें कंप्लीटली हमें साढ़े तीन सौ क्वेश्चन आंसरों पर डिस्कस करना है एमसीक्यू फॉर्मेट में। जो इस सीरीज के दोस्तों लेक्चर नंबर फर्स्ट से लेकर के और सिक्सटीन तक में हम मैक्सिमम क्वेश्चन आंसरों को डिस्कस कर चुके हैं। अब ओनली दो या तीन सेशन मात्र बचे हुए हैं, इसी के माध्यम से जो है हमारी ये पूरी सीरीज कंप्लीट हो जाएगी। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं अपना सेशन आज का। जो भी नए स्टूडेंट हैं जो पहली बार सेशन को देख रहे हैं उनको बता दूं कि दोस्तों हमारे द्वारा सिर्फ Foundation Course ही नहीं BA बल्कि BA के सभी विषय पूरे विस्तार से हमारे द्वारा पढ़ाए जा रहे हैं निःशुल्क रूप से, बिना कोई चार्ज दिए आप इन सबको लेक्चरों को देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको सभी सब्जेक्ट आसानी से देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा आप टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको सभी लेक्चर एक ही स्थान पर, सभी सब्जेक्ट अर्थात कि सभी विषय के लेक्चर आपको एक ही स्थान पर मिल जाते हैं, ग्रुप में मिल जाएंगे, उनकी लिंक वहीं पर मिल जाएगी और नोट्स की लिंक भी मिल जाएगी, जिससे आप डाउनलोड करके और अपने एग्जाम टाइम पे रिवीजन करके और अपनी स्टडी को बहुत ज्यादा बेहतर बना सकते हैं। आइए शुरू करते हैं। मैं फिर से रिपीट कर दूं दोस्तों कि आज का जो सेशन होने जा रहा है इसमें हम सिर्फ और सिर्फ नोटिस राइटिंग से संबंधित ही क्वेश्चन आंसरों को देखने वाले हैं। आइए पहला क्वेश्चन लेते हैं। पहला क्वेश्चन है the word limit of a notice writing for class twelve, या कल क्लास ट्वेल्व को अगर आप छोड़ भी दोगे है ना, हो सकता क्वेश्चन में ये क्लास ट्वेल्व ना आए, ठीक है, डायरेक्ट भी आ सकता है कि वर्ड लिमिट बताइए नोटिस राइटिंग की। एक सामान्य से जो नोटिस राइटिंग होता है, है ना, नोटिस होता है, उसको लिखते वक्त उसके वर्ड लिमिट क्या हो सकती है। ऑप्शन दिया जाएगा आपको हंड्रेड वर्ड होता है नॉर्मल, है ना, नॉर्मल फॉर्मेट में पचास वर्ड, सेवेंटी फाइव या वन फिफ्टी वर्ड्स। तो दोस्तों नोटिस, नोटिस की जो वर्ड लिमिट होती है, नॉर्मल नोटिस की जो वर्ड लिमिट होती है वो पचास वर्ड होती है। कितनी? पचास वर्ड होती है, याद रखिएगा, ठीक है ना।
ऑप्शन इसका बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। Notice is a message, notice is a message, it has information about something. कहा जा रहा है कि जो नोटिस होता है ये नोटिस एक मैसेज है। क्या है? एक मैसेज, कोई एप्लीकेशन या लेटर नहीं है। नोटिस जो है एक मैसेज होता है जो किसी और को इन्फॉर्म करने के लिए होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि किससे संबंधित होता है, ये जो मैसेज होता है या इंफॉर्मेशन होती है किससे संबंधित होती है। लॉस्ट एंड फाउंड से रिलेटेड होती है, ग्रूम वांटेड से होती है, ब्रिड वांटेड से होती है या सिचुएशन वांटेड से होती है। तो दोस्तों ये लॉस्ट एंड फाउंड से रिलेटेड होती है। जब भी कोई नोटिस किसी को प्रोवाइड किया जाता है, सेंड किया जाता है, तो लॉस्ट अर्थात कि खोया हुआ या फिर पाई गई वस्तु से संबंधित नोटिस, संबंधित वस्तु के लिए ही नोटिस लिखा जाता है, ठीक है ना। इसलिए इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन है notice is notice is a type of letter या टाइप ऑफ रिपोर्ट या टाइप ऑफ आर्टिकल या नन ऑफ दिस। तो दोस्तों नोटिस जैसा कि मैंने अभी आपको बताया सिर्फ एक मैसेज है, इंफॉर्मेशन मतलब किसी को अलर्ट करने के लिए, किसी को इन्फॉर्म करने के लिए मात्र लिखा गया एक सामान्य सा पत्र होता है। न तो ये किसी प्रकार का लेटर होता है, ना रिपोर्ट होती है, ना आर्टिकल होता है, ठीक है ना। ये जस्ट लाइक मैसेज होता है, ओनली मैसेज, इसलिए इसका राइट ऑप्शन डी हो जाएगा, नन ऑफ दिस, इनमें से कोई नहीं। समझ पा रहे हैं ना आप लोग। चलिए अगला क्वेश्चन लगाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर है, the subject of the notice should be about. Notice का सब्जेक्ट जो होता है वो किस प्रकार का होना चाहिए? Not be there, not be there, brief and catchy, brief and catchy, या फिर, या फिर be a long tail keyword, या none of this, none of this. तो दोस्तों किसी भी नोटिस का सब्जेक्ट कैसा हो सकता है? Option A not be there मतलब वहाँ नहीं है, ऐसा तो कोई रिलेटेड है नहीं, तो ये तो हमारा राइट ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है ना। ऑप्शन बी बोल रहा है कि be brief and catchy, be brief and catchy कहने का मतलब है कि संक्षिप्त हो, संक्षिप्त हो और आकर्षक हो। तो एग्जैक्टली सब्जेक्ट हमारे नोटिस चाहे किसी भी कैटेगरी का हो, जब नोटिस लिखा जाता है तो नोटिस का चूँकि जो वर्ड लिमिट होती है ना वो बहुत कम होती है, लगभग पचास वर्ड की लिमिट होती है, इसलिए उसका जो विवरण दिया जाता है, जो डिस्क्रिप्शन दी जाती है वह एकदम ब्रीफ होना चाहिए, संक्षिप्त होना चाहिए, जिसमें कम शब्दों में अधिकतम बातें कही जा सके। इसके अलावा आकर्षक होना चाहिए, कैची मतलब आकर्षक होना चाहिए। क्लियर है? इसलिए ऑप्शन इसका भी बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है ना। सी ऑप्शन बोलता है कि लॉन्ग टेल कीवर्ड है ना, कुछ ऐसे शब्द, लंबी पूंछ वाले शब्द, ठीक है, नन ऑफ दिस इनमें, इसका ऑप्शन बी बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है what is, what is the salutation is in a notice. तो नोटिस में सैल्यूटेशन, सैल्यूटेशन का मतलब क्या होता है दोस्तों? किसी का अभिवादन करना, किसी का अभिवादन मतलब किसी का स्वागत करना, अभिवादन करना, हाथ जोड़कर अभिवादन करना, सैल्यूटेशन का मतलब होता है। तो कहा जा रहा है कि what is the salutation in a notice, तो नोटिस में सैल्यूटेशन क्या है? जस्ट अबव द डेट, कहाँ पर होता है ये?
डेट के ठीक ऊपर होता है या डेट के जो तारीख दिनांक लिखी होती है उसके जस्ट नीचे होता है, या फिर along with the date, date के साथ होता है, या there is no, no need to write salutation in a notice. याद रहे ये कोई एप्लीकेशन या लेटर नहीं है जिसमें कि हाथ जोड़कर अभिवादन किया जाए। Notice just like a message है ना, इंफॉर्मेशन इसके द्वारा सेंड की जाती है। तो इसके लिए कहा गया है कि इसमें सैल्यूटेशन के लिए कोई विशेष स्थान नहीं है, मतलब सैल्यूटेशन की कोई आवश्यकता नहीं है, अभिवादन करने की इसमें कोई आवश्यकता नहीं है, इसलिए इसका ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है ना। अगला प्रश्न है what is the best way to, to start a notice. Notice को स्टार्ट करने का सही तरीका कौन सा है? थ्रू द कॉलम ऑफ, कॉलमों के दो, कॉलम के द्वारा कॉलम वाइज लिखना चाहिए, या फिर this is to inform, this is to inform किसी को इन्फॉर्म करने के लिए होना चाहिए, this is to threaten, this is to threaten. ठीक है, थ्रेटन का मतलब होता है धमकी देना, किसी को धमकी भरे अंदाज में लिखा होना चाहिए, या begin a regular reader of your newspaper, जो, आ, मतलब कि किसी को जो रेगुलर न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं उनके लिए होना चाहिए। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। याद रहे नोटिस को लिखने का सही जो तरीका होता है वो एक ऐसा तरीका होना चाहिए, एक ऐसा परफेक्ट वे होना चाहिए जिससे कि हम सभी को इन्फॉर्म कर सके। क्यों? क्योंकि ये इंफॉर्मेटिक टेक्नो-, इंफॉर्मेटिक वे है। कौन सा? नोटिस। नोटिस, अ, कोई रिपोर्ट नहीं है और ना कोई है ना एप्लीकेशन वगैरह नहीं, ये इन्फॉर्म करने का एक तरीका है, एक वे है। इसलिए तो इन्फॉर्म करने का ही तरीका है और इसका जो सब्जेक्ट है वो भी एक इंफॉर्मेशन है, है ना, इन्फो किसी अद, है ना, इन्फॉर्म टू अदर्स, ठीक है, इन, दूसरों को, अ, इन्फॉर्म करना अपने मैसेज के बारे में। तो इसलिए कहा गया कि this is to inform, this is to inform. तो इन्फॉर्म इसके सबसे एम है, इसलिए इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो सही नोटिस को सही तरह से लिखने का जो राइट वे होता है वो यही होता है कि उसमें दूसरों को इन्फॉर्म करने की जो क्वालिटी होती है वो अधिकतम होना चाहिए, उसकी क्षमता अधिकतम होना चाहिए। चलिए अगला प्रश्न है on the top of a notice, notice के टॉप में there is a writing, notice का जो है ना सबसे ऊपर क्या लिखा होना चाहिए, डेट होनी चाहिए या नेम ऑफ इंस्टीट्यूशन या ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए, सब्जेक्ट या फिर बॉडी ऑफ द नोटिस। जब नोटिस लिखा होता है तो सबसे टॉप पर सबसे ऊपर क्या होता है, क्या लिख, क्या लिखना होता है, क्या डेट लिखनी होती है सबसे ऊपर, या फिर किसी इंस्टीट्यूट या ऑर्गेनाइजेशन का नाम लिखना होता है, या फिर उस, अ, नोटिस का सब्जेक्ट विषय क्या है वो लिखना होता है, या फिर उस नोटिस की जो मेन बॉडी होती है जिसमें मेन बातें लिखी जाती है वो होता है। तो एग्जैक्टली दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन इसका बी बिल्कुल सही होना चाहिए। सब नोटिस लिखते वक्त सबसे टॉप में जो होता है ना वो उस इंस्टीट्यूशन या ऑर्गेनाइजेशन का नाम होता है, ठीक है ना, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का नाम होता है। क्लियर? तो नोटिस में हमेशा याद रखें सबसे ऊपर क्या आएगा, इंस्टीट्यूशन या ऑर्गेनाइजेशन का नाम आएगा।
क्लियर। अगला प्रश्न है which of this statement is correct. तो पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। चार, अ, चार तो नहीं, बेसिकली तीन, अ, स्टेटमेंट है, इनमें से कौन सा राइट है पूछा गया है। तो पहला, अ, पहला जो स्टेटमेंट है वो कहता है कि notice is written to inform others. Notice is written to inform others, notice जो है दूसरों को इन्फॉर्म करने के लिए लिखा जाता है। ऑप्शन बी कहता है कि notice is of 50 word, notice की जो लिमिट होती है, जो वर्ड होते हैं वो 50 वर्ड समथिंग होते हैं, है ना, इसके नियर होते हैं, आसपास होते हैं इसके। ऑप्शन सी कहता है कि notice is ended with a subscription, मतलब नोटिस जब समाप्त तो होता है तो वह सदस्यता का विवरण देते वक्त या देते के, देने के साथ ही समाप्त तो होता है। तो दोस्तों नोटिस में ये तीनों बातें बिल्कुल करेक्ट है, तीनों बातें अप्लाई होती है, क्योंकि नोटिस को दूसरों को इन्फॉर्म करने के लिए लिखा जाता है। नोटिस की वर्ड लिमिट 50 वर्ड है। इसके अलावा इस नोटिस जब समाप्त होता है तो लास्ट में सब्सक्रिप्शन की बात की जाती है, याद रहे। इसलिए इसका तीनों ऑप्शन सही होने के कारण ही इसका ऑप्शन डी हमारा आंसर होगा, ऑल ऑफ द एबव या ऑल ऑफ दिस। क्लियर है, ऑप्शन डी का बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है in a notice where should be the, where should the subscription be. कहा जा रहा है कि नोटिस में, नोटिस में जो सदस्यता वाला कॉलम होता है, सदस्यता वाला बिंदु होता है, वो कहां लिखा जाता है, कहां पर होता है। एट द बिगिनिंग, शुरुआत में होता है, या इन द मिडल में होता है, या एट द एंड होता है, या नन ऑफ दिस। तो अभी अभी हमने यहां पर देखा, यहां पर देखा क्या लिखा हुआ है, सब्सक्रिप्शन। तो नोटिस इज एंडेड, जो नोटिस होता है वो हमारा कहां समाप्त तो होता है, सब्सक्रिप्शन, सब्सक्रिप्शन के साथ होता है। इसलिए कह सकते हैं कि ये नोटिस की एंड में आता है, नोटिस की एंड में सब्सक्रिप्शन का विवरण दिया जाता है, इसलिए ऑप्शन इसका सी बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 10 है, how do you write a subject of a notice. Notice का सब्जेक्ट किस तरह से हमें लिखना चाहिए, कैपिटल लेटर में लिखना चाहिए, इट इज नॉट रिक्वायर्ड, जरूरत नहीं है, या first letter of every word is written as a capital except preposition, conjunction and article. तो कहा यह जा रहा है कि जो सब्जेक्ट होता है नोटिस का वो किस तरह के वर्ड में होता है, कैपिटल में होता है, है ना। और ऑप्शन डी बोल रहा है कि बोथ ए एंड सी। तो देखिए ये बात बिल्कुल सही है कि जब सब जो सब्जेक्ट लिखा होता है नोटिस का वो कैपिटल लेटर्स में होना चाहिए, पहली बात। दूसरा ऑप्शन बी कहता है इट इज नॉट रिक्वायर्ड, तो भैया ये तो गलत हो जाएगा क्योंकि रिक्वायर्ड है, ये हम जानते हैं कि इसका कैपिटल वर्ड में होना सब्जेक्ट का बहुत कंपलसरी होता है। ऑप्शन सी कहता है कि जो पहला लेटर होता है सभी वर्ड का, एवरी वर्ड, प्रत्येक शब्द का जो प्रारंभ का जो वर्ड होता है, है ना, वह उसका कैपिटल में होना बहुत जरूरी है, कैपिटल में होना जरूरी है। तो ऑप्शन सी भी हमारा बिल्कुल करेक्ट हो रहा है।
इसलिए ऑप्शन ए और ऑप्शन सी करेक्ट है, इसलिए ऑप्शन डी को देखिए, इसमें लिखा हो कि both A and C are correct, तो यहां पर ऑप्शन डी हमारा आंसर हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि इसमें दिए गए स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग ऑप्शन ए और ऑप्शन सी सही है, ऑप्शन बी गलत है। तो अब डी को देखिए, डी में कहा गया है कि बोथ ए एंड सी, तो ए और सी दोनों सही है, ऑप्शन डी हमारा आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का। क्लियर है? अगला प्रश्न है where is the signature of a head boy girl in a notice. तो यहां पर यह कहा जा रहा है कि जब हम, जब हम नोटिस लिखते हैं तो सिग्नेचर के साथ में हेड, हेड बॉय है कि गर्ल है ये नोटिफाई करवाना होता है, क्या जरूरी है? तो देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। एट द बिगिनिंग कहाँ नोटिस के शुरुआत में लिखना होता है, या नोटिस के एंड में इसको लिखना होगा, या मिडल में मतलब बीच में लिखना होगा, या head boy girl need not sign. तो इस तरह के शब्दों को, को लिखने या साइन करवाने की आवश्यकता इसमें नहीं होती है। तो बिल्कुल करेक्ट है ये, ऑप्शन डी राइट ऑप्शन हो जाएगा। हेड बॉय या गर्ल नीड नॉट साइन, तो इसका विवरण देने की आवश्यकता नहीं होती, इनके साइन की आवश्यकता नहीं होती, इसलिए ऑप्शन इसका डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 12 है, is the signature place near the top of the notice. क्या कहा जा रहा है, क्या सिग्नेचर जो होते हैं वो नोटिस के, नोटिस के टॉप पर होते हैं, नोटिस के टॉप पर होते हैं, किसके आसपास होते हैं? आंसर ऑप्शन है above the name of the writer, लिखने वाले के नाम के जस्ट ऊपर सिग्नेचर होते हैं, या फिर लिखने वाले मतलब राइटर के नाम के जस्ट नीचे सिग्नेचर होते हैं, या फिर बॉडी जो बॉडी है, जो मेन बॉडी होती है जिसमें हमें मैसेज पूरा टाइप करना होता है, उस बॉडी के जस्ट ऊपर लिखना होता, साइन करना होता है, या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जब भी नोटिस लिखा जाता है और राइटर जब उस पर साइन करता है ना, तो साइन कहां करेगा, जो मेन बॉडी होती है ना उस मेन बॉडी के जस्ट ऊपर उसमें साइन किया जाता है। क्लियर है, इसलिए इसका ऑप्शन सी एकदम सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है what is not the part of a notice. क्या कहा जा रहा है कि what is the no, what is not the part of the notice. पूछा जा रहा है कि नोटिस का चार ऑप्शन दिए गए हैं, इन चार ऑप्शनों में से बताना है आपको कि इन चारों में से कौन नोटिस का पार्ट नहीं है। नोटिस का पार्ट नहीं है मतलब किसका जिक्र नोटिस में नहीं किया जाता है। तो दोस्तों हमने सबसे पहली वाली स्लाइड में देखा था सैल्यूटेशन नाम का एक शब्द पढ़ा था जिसका मतलब होता है किसी का स्वागत या अभिवादन करना, ठीक है ना। तो नोटिस में किसी प्रकार का अभिवादन के लिए कोई स्थान नहीं होता है। हमारा ऑप्शन प्रारंभ में ही पकड़ा गया, चूंकि क्वेश्चन क्या बोल रहा था कि इन चारों में से कौन सा शब्द है जो नोटिस का भाग नहीं है, पार्ट नहीं है। तो जो सैल्यूटेशन है वही हमारे नोटिस का कोई पार्ट नहीं, मतलब सैल्यूटेशन का वर्णन नोटिस में कहीं होता ही नहीं है।
सब्जेक्ट को देखिए, सब्जेक्ट लिखना कंपलसरी होता है और नोटिस में लिखा भी जाता है। डेट भी डाली जाती है कि कब नोटिस आपको सेंड किया गया है। सिग्नेचर भी किया जाता है मेन बॉडी के जस्ट ऊपर, वो हम अभी अभी क्वेश्चन नंबर 12 में हमने देखा है। बात समझ आई ना? लेकिन सैल्यूटेशन का कोई मतलब नहीं होता है, इसका कोई प्रयोग नहीं होता है। राइट ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, ठीक है ना। आंसर आपका क्या हो जाएगा इसमें, ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है व्हेन यू फाइंड समथिंग, जब आपको खोया हुआ कुछ मिलता है, है ना, कुछ मिला, तो you put it in a notice and add the word found. कहा यह जा रहा, क्वेश्चन ये बोल रहा है कि हमने स्टार्टिंग में देखा था ना कि नोटिस कब लिखा जाता है, खोई हुई वस्तु, कोई वस्तु के खो जाने पर या फिर कि उस खोई हुई वस्तु के मिल जाने पर, तब हम नोटिस को लिख, नोटिस लिखते हैं। तो यहां पर यह कहा जा रहा है कि आपको खोई हुई कोई वस्तु वापस से मिल जाती है, अब उसके बारे में आपको नोटिस में लिखना भी है, ठीक है। तो कौन सा वर्ड आप यहां पर लिखोगे, कौन सा वर्ड लिखोगे, कौन सा टाइटल यहां पर लिखोगे इन तीन में से, तीन में से ए से लेकर सी तक में, ठीक है ना। तो क्या लिखा हुआ, फर्स्ट क्या बोल रहा है, little description of thing object found. मतलब ये कि लेटर लिखते वक्त आप एक छोटे से शब्दों में लिख दोगे, मतलब लिटिल डिस्क्रिप्शन मतलब कि विवरण, संक्षिप्त विवरण दोगे और आगे लिख दोगे ऑब्जेक्ट फाउंड, ऑब्जेक्ट फाउंड, वस्तु मिल चुकी है, ऑब्जेक्ट फाउंड, ठीक है। तो एक संक्षिप्त में विवरण दोगे, या फिर ऑप्शन बी बोलता है एंटायर डिस्क्रिप्शन, मतलब कि विस्तार से बताओगे उस वस्तु के बारे में, जो वस्तु आपको मिली है, है ना, जो वस्तु आपको मिली है उसके बारे में विस्तार से बताओगे, उसका विस्तार से वर्णन करोगे और लिखोगे ऑब्जेक्ट फाउंड, यह वस्तु मिल चुकी है। या फिर ऑप्शन सी बोलता है piece of the object found, piece of the object found, piece of the object found, ठीक है ना। मतलब जो वस्तु मिली है उसका एक भाग, एक हिस्सा मिला है, तो कैसे लिखोगे आप? तो नोटिस में जब भी कोई वस्तु हम फाउंड कर लेते हैं, प्राप्त कर लेते हैं, मिल जाती है, फाइंड आउट हो जाती है वो, तो जब उसे हमें नोटिस में दर्शाना होता है तो उसका बहुत ही संक्षिप्त विवरण देना होता है, लिटिल डिस्क्रिप्शन देनी होती है और ऑब्लिक में ऑब्जेक्ट फाउंड लिखना होता है, ठीक है ना। बहुत शॉर्ट में उस वस्तु के बारे में लिखना होता है, इसलिए ऑप्शन इसका ए बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है how do you write a notice of, uh, lost property. Lost property, property खो चुकी है, कोई ऑब्जेक्ट है खो चुका है, ठीक है, तो उसके लिए नोटिस लिखना है। तो ये तीन, ये ऑप्शन है आपके सामने, तीन ऑप्शन ए बी और सी, इनमें से कौन सा सही होगा प्रॉपर्टी लॉस्ट होने पर, प्रॉपर्टी के खो जाने पर। देखिए फर्स्ट ऑप्शन बोलता है reward to one, reward to the one who has lost the object. कहा ही जा रहा है कि जिसने वस्तु को खोई है, खोया है, गंवाया है, उसे आप रिवार्ड दोगे, इनाम दोगे। या फिर ऑप्शन बी क्या बोल रहा है, reward to the one who has found the object, जिसने उस प्रॉपर्टी को, उस वस्तु को ढूंढा है, खोजा है, उसे आप इनाम दोगे। या ऑप्शन सी कहता है reward to the one who has written the notice, कि जिसने नोटिस लिखा है आप उसको इनाम दोगे। तो बताइए इनमें से तीन में से किसको इनाम मिलना चाहिए? फिर से रिपीट कर दूं, ऑप्शन ए कहता है जिसने वस्तु को गवाया है उसको इनाम मिलना चाहिए, या ऑप्शन बी बोलता है कि जिसने उस वस्तु को ढूंढा है उसे इनाम मिलना चाहिए, या फिर ऑप्शन सी कहता है कि जिसने नोटिस लिखा है उसको अवार्ड मिलना चाहिए। तो इसका राइट ऑप्शन दोस्तों आप सभी जानते हैं ऑप्शन बी सही हो जाएगा, जिसने ऑब्जेक्ट को फाइंड किया है उसे इनाम मिलना चाहिए, reward to the one who has found the object. That's why our answer is option B. Clear है? Option B is correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है what does, what does pseudonym, what does pseudonym, pseudonym का मतलब होता है छद्म नाम। छद्म नाम मतलब कि एक नाम मात्र का नाम जो नोटिस में, आ, उल्लेखित किया जा रहा है, लिखा जा रहा है। तो छद्म नाम मतलब होता है कि इस प्रकार का नाम की होकर भी कोई नाम नहीं है, समझिएगा, एक सांकेतिक रूप से, खाली सांकेतिक रूप से होता है इस प्रकार का। राइट ऑप्शन देखिए इसमें कौन कौन सा हो जाएगा। तो देखिए पहले तो पूछा गया है कि सेडोनिम जो नाम होता है, मतलब छद्म नाम जो होता है उसका मतलब क्या होता है नोटिस लिखते वक्त। जब वहां पर कोई छद्म नाम मतलब एक संकेत के रूप में कोई नाम आपको लिखना है तो उसका मतलब क्या होगा। ऑप्शन ए कहता है कि वो उसका मतलब रियल नाम होता है, या ऑप्शन बी बोलता है फिक्टिशियस नेम होता है। कौन सा फिक्टिशियस, फिक्टिशियस नेम होता है, या फिर ऑप्शन सी बोलता है लीगल नाम होता है, या फिर नाम ऑफ द एडिटर होता है, मतलब संपादक का नाम होता है। क्या होता है इनमें से? तो दोस्तों सेडोनिम का मतलब होता है छद्म, हिंदी अनुवाद होता है छद्म नाम, मतलब एक सांकेतिक नाम है ना, सांकेतिक नाम। इसका मतलब जो है ना नोटिस में होता है फिक्टिशियस, फिक्टिशियस नेम। फिक्टिशियस का मतलब होता है एक ऐसा नाम जो होकर भी नहीं है, मतलब सोचा गया है, मस्तिष्क की उपज मात्र है वो, मतलब एक काल्पनिक नाम है। क्या है? फिक्टिशियस, दैट मींस काल्पनिक नेम। क्लियर है? काल्पनिक, इसलिए इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी। बात समझ आ रही ना? चलिए, अगर समझ आ रहा है लेक्चर, अगर आपको प्रॉपर तरीके कोई डिफिकल्टीज नहीं जा रही हो, समझ आ रहा हो ना, तो कमेंट करके आप बिल्कुल बता सकते हो, अपना अनुभव शेयर कर सकते हो कि हाँ सर कंप्लीटली समझ आ रहा है, कोई डाउट नहीं जा रहा है। और क्योंकि देखिए याद रहिए, ये जो क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ ना, इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ये अगर अभी आप ध्यान नहीं दोगे ना तो एग्जाम के बाद में आपको ध्यान देना पड़ेगा, और एग्जाम के बाद ध्यान देने से कोई मतलब नहीं निकलेगा, है ना। आ, नेक्स्ट ईयर में तैयारी करनी पड़ेगी, तब आपको ध्यान देना पड़ेगा। एग्जाम देकर के आने के बाद में पेपर को हाथ में लेना और मैच कर लेना मेरी सीरीज के माध्यम से। एक भी क्वेश्चन दोस्तों, एक आध दो क्वेश्चन अगर हम छोड़ देना तो लगभग सभी क्वेश्चन आपको इन्हीं सीरीज से देखने को मिल जाएंगे, इसलिए बोलता हूं बार बार। और नोट्स में आपको जो पीडीएफ जो पढ़ा रहा हूं ना, जिस पीपीटी से, इसी का पीडीएफ बना करके मैं आपको इसीलिए अवेलेबल करवाता हूं ताकि एग्जाम के टाइम पे आप इसका रिविजन कर सके। रिविजन करोगे तो आपके लिए बहुत आसान हो जाती है स्टडी।
चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। What is the most important thing to do when you write. जब आप नोटिस लिखते हैं तो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है, क्या हो जाता है? ऑप्शन ए कहता है टू बाइकआउट द स्टूडेंट। जब आप नोटिस लिखते हो तो आपके लिए क्या जरूरी रहता है? ऑप्शन ए कहता है स्टूडेंट का बाइकआउट कर देना महत्वपूर्ण होता है, या फिर ऑप्शन बी कहता है टू इन्फॉर्म अदर्स। और जहां पर भी नोटिस राइटिंग में इन्फॉर्म दिख जाए ना, समझ लेना कि आपका काम हो गया, ठीक है ना। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही होगा। इसको लिखने का सही तरीका है कि उसमें जो इंफॉर्मेशन की जो क्षमता डाली गई है नोटिस में वह परफेक्ट होना चाहिए, मतलब कि वो नोटिस कंप्लीटली इंफॉर्म कर पाए जिसको भी नोटिस सेंड किया गया हो। ऑप्शन इसका बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 लेते हैं। Do I need, do I need to keep the notice in a box. कहा यह जा रहा है, एकदम सिंपल सा सामान्य सा क्वेश्चन है कि आपने नोटिस लिखा, किसी को नोटिस भेजना है, तो क्वेश्चन कह रहा है क्या, क्या इसको बॉक्स में डाल देना चाहिए, नोटिस को बॉक्स में डाल देना चाहिए, जैसे कि आप एक पोस्ट कार्ड नोट डब्बे में डाल देते हो, इसी तरह से क्या नोटिस को भी आपको जो है बॉक्स में डाल देना चाहिए। ऑप्शन है it should be put it in a box, जी हाँ इसे बॉक्स में डाल देना चाहिए, ऑप्शन ए कहता है। ऑप्शन बी कहता है कि नहीं भैया इसे बॉक्स में नहीं डालना चाहिए। ऑप्शन सी कहता है कि इसे पूछ करके बॉक्स में डाल देना चाहिए, मतलब उसको बता करके बॉक्स में डाल देना चाहिए कि हमने तुमको नोटिस भेजा है, हमने डब्बे में डाल दिया है, आ जाए तो पढ़ लीजिएगा। या फिर ऑप्शन डी बोलता है कि इनमें, अ, ये सभी सही है। ऑप्शन डी कहता है ये तीनों ही ऑप्शन सही है, तो ऐसा नहीं है भैया, इसमें तीनों ऑप्शन बिल्कुल भी सही नहीं है, इसमें तीनों ऑप्शन बिल्कुल भी सही नहीं है। It should be put it in box, मतलब बॉक्स में इसको नहीं डाला जाना चाहिए पहली बात तो, ठीक है, चाहे वो पूछ कर ही क्यों ना हो, इसलिए ऑप्शन ए और ऑप्शन सी गलत हो जाते हैं, ओनली ऑप्शन बी ही सही है, जिसका मतलब है it should not be put it in the box, इसे बॉक्स में नहीं डाला जाना चाहिए, बल्कि स्पेशली उसको सेंड किया जाना चाहिए, स्पेशली भेजा जाना चाहिए, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट लेते हैं, which of the following question should you answer when writing a notice. कुछ कि नोटिस में किन किन क्वेश्चनों का आंसर आपको देना चाहिए जब हम नोटिस लिख रहे होते हैं, किस किस क्वेश्चन का, क्या आपको, क्या आपको नोटिस में क्या का जवाब देना चाहिए, क्या, व्हाट, व्हेन मतलब कब, और वेयर मतलब कहां, क्या इनका आंसर देने की आवश्यकता होती है नोटिस में? एग्जैक्टली होती है। नोटिस भैया जो भी घटना घटित हुई है, है ना, तो कौन सी घटना घटित हुई है, व्हाट, ये कवर कर लेगा। वो घटना कब घटित हुई है, व्हेन कवर कर लेगा, ठीक है, और वो घटना कहां पर घटित हुई है उसे वेयर कवर कर लेगा। इसलिए तीनों इंफॉर्मेशन आपको देना कंपलसरी होता है, इसलिए इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ऑल ऑफ दिस, तीनों ऑप्शन करेक्ट है।
बात समझ आ रही ना? अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है which is the right way to write the date. Notice पे डेट लिखने का सही तरीका क्या है? नोटिस पर डेट डालने का सही तरीका क्या है? क्या इस प्रकार से होना चाहिए, पहले डे फिर मंथ और फिर ईयर, या फिर ऑप्शन सी को देखिए, पहले डे फिर मंथ और फिर ईयर सेम है, यहाँ पे कोई चेंज को चेंज कर दीजिएगा, यहाँ पर मंथ को आगे पटक दीजिए ला करके, डे को पीछे कर लीजिएगा, थोड़ा सा एक्सचेंज है ना, आगे पीछे कर लेंगे। एग्जाम में एक्चुअल में ऐसा ही आता है, ठीक है। ऑप्शन बी कहता है कि इलेवेंथ मार्च 2024, मतलब ये कि इलेवेंथ पहले आपने दिन बताया, कौन सा दिन मतलब कौन सी तारीख है, उसके बाद में आपको मंथ लिख करके बताना है, लेटर में लिखकर बताना है कि कौन सा मंथ है, उसके बाद में लास्ट में कोमा के साथ में आपको ईयर बताना होता है। तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही जा रहा है। पहले आप डेट लिखेंगे, डेट लिखने के बाद मंथ बताएंगे, फिर कोमा डाल करके और फिर आप ईयर को लिखेंगे। इस प्रकार की राइट, इस प्रकार की डेट जो है नोटिस में डाली जाती है, ठीक है ना। ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है which pronoun should not be used in the notice. तो कौन सा प्रोनाउन है जो नोटिस में यूज नहीं होता है, किस प्रकार का शब्द नोटिस में यूज नहीं होता है? तो दोस्तों यहीं पर पकड़ा गया आई। जब भी नोटिस लिखा होता है ना, तो नोटिस किसी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा लिखा जाता है या एक सदस्य के समूह के द्वारा लिखा जाता है, ठीक है, या फिर ही या शी का, इस प्रकार का ही, शी, वी, दे, इस प्रकार का शब्दों का प्रयोग किया जा सकता है। मैं का नहीं किया जाता कभी भी, क्योंकि कभी एक व्यक्ति अपने आप को रिप्रेजेंट नोटिस में नहीं करता है या अपने विचारों को नोटिस में रिप्रेजेंट नहीं करता है, बल्कि वो एक ऑर्गेनाइजेशन के विचारों को जो है इन, इन्फॉर्म करवाता है दूसरों को। इसलिए कहा जा सकता है कि, कि ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि ए वो प्रोनाउन है जिसे नोटिस में यूज नहीं किया जा सकता। ऑप्शन ए आंसर हो जाएगा हमारा। Next question, notice is written for. Notice किसके लिए लिखना चाहिए, लिखा जाना चाहिए? एन इवेंट और प्रोग्राम के लिए, या खोई हुई वस्तु के लिए, या फॉर अ फाउंड ऑब्जेक्ट के लिए, मतलब कि प्राप्त की गई वस्तु के लिए, या ऑल ऑफ दिस। एग्जैक्टली दोस्तों हमने देखा कि किसी भी प्रोग्राम या इवेंट के लिए भी हम नोटिस सेंड कर सकते हैं, नोटिस लिख सकते हैं। कोई वस्तु खो जाती है, कोई ऑब्जेक्ट, कोई प्रॉपर्टी खो गई है, उसके बारे में, उससे संबंधित कोई ऑब्जेक्ट हमको लिखना है, नोटिस लिखना है, या फिर कोई खोई हुई संपत्ति, खोया हुआ ऑब्जेक्ट हमें वापस प्राप्त हो चुका है, उसका नोटिस डालना है। तीनों ही बातें बिल्कुल सही है, इसलिए इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। All the above, A B और सी तीनों ही ऑप्शन हमारे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the word notice, the word notice is in this sentence. कहा जा रहा है कि जो नोटिस वर्ड है ना इस सेंटेंस में, है ना, तो किस प्रकार से लिखा जाना चाहिए? स्मॉल लेटर में लिखा जाना चाहिए।
या ब्लॉक लेटर्स में लिखा है, ब्लॉक ले-, स्मॉल लेटर मतलब कि छोटे अक्षरों में, ब्लॉक लेटर मतलब कि कैपिटल अक्षरों में, बड़े अक्षरों में, कैपिटल नहीं सॉरी बड़े अक्षरों में, या फिर कर्सिव लेटर में, या कर्सिव लेटर में कर्सिव, ठीक है ना, या नन ऑफ दिस। तो दोस्तों जब नोटिस वर्ड लिखा जाता है ना तो ये बड़े लेटर में लिखा जाता है, बड़े बड़े अक्षरों में लिखा जाता है, ठीक है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, where is the notice put, uh, put up in the school. School में जब नोटिस को लगाना होता है तो उस नोटिस को कहाँ लगाया जाता है? ऑप्शन है स्टेज पर लगाया जाता है स्कूल में। भाई स्कूल में भी तो नोटिस लगाए जाते हैं ना स्टूडेंट्स को इन्फॉर्म करने के लिए, तो नोटिस कहाँ पर लगाए लगे होते हैं? क्या स्टेज पर लगे होते हैं वो नोटिस, या फिर, या फिर जो है केमिस्ट्री लैब में लगे होते हैं, या फिर जो कंप्यूटर लैब होती है कंप्यूटर लैब में जो कंप्यूटर रखे होते हैं उनकी स्क्रीन पर लगाया जाता है नोटिस, या फिर नोटिस बोर्ड पर लगा होता है। तो दोस्तों आप सभी जानते हैं ना, कॉलेज, स्कूल कॉलेजेस में एक नोटिस, स्पेशली एक नोटिस बोर्ड होता है। नोटिस बोर्ड में ही सब प्रकार के नोटिस चिपका, चस्पा कर दिए जाते हैं, जिसे पढ़ करके प्रत्येक स्टूडेंट जो है उससे संबंधित जानकारी प्राप्त करता है, इसलिए इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला है how many paragraph should be there in the notice. कहा जा रहा है कि नोटिस में कितने पैराग्राफ होना चाहिए, कितने पैराग्राफ होना चाहिए, एक, दो, तीन, या फिर एज मेनी एज रिक्वायर्ड, कि जितनी नोटिस के अकॉर्डिंग आवश्यकता हो उतने पैराग्राफ हो सकते हैं, मतलब इसकी कोई एग्जैक्टली लिमिट नहीं है, एग्जैक्टली सही है, ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। नोटिस लिखते वक्त पैराग्राफ की कोई एग्जैक्ट लिमिट नहीं है, कितने भी पैराग्राफ हो सकते हैं उस नोटिस की जो मेन बॉडी होता है उस पर डिपेंड करता है। क्लियर दोस्तों, तो इसी के साथ में जो है हमारे 25 क्वेश्चन हमारे जो है कवर हो जाते हैं नोटिस राइटिंग से संबंधित। अगले लेक्चर में हम बात करेंगे एडवर्टाइजिंग से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आंसरों पर। तो एडवर्टाइजिंग रिलेटेड जो जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हो सकते हैं उन पर हम अगले सेशन में चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों बहुत जल्दी अब हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि जल्दी आपके सभी क्लासेस का टाइम शेड्यूल जो है वापस बन जाए, क्योंकि डे बाय डे जो है ना कुछ ना कुछ समस्याएं कंटिन्यू आ रही है। इस पूरा मंथ हमारा ऐसे निकल गया, बड़ी मुश्किल से एक लेक्चर पर डे में आप लोगों को दे पा रहा हूँ, समय बिल्कुल नहीं मिल पा रहा है आपको। ग्रुप में, व्हाट्सअप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप, कहीं पर भी मैं आपको रिप्लाई नहीं दे पा रहा हूँ। रीजन है, सबसे बड़ी समस्या है मेरे साथ में टाइम टाइम की। दोस्तों अभी मैं Live Classes भी नहीं बल्कि रिकॉर्डेड क्लास में आपको प्रीमियर लाइव के रूप में दे रहा हूं। उसका पीछे रीजन भी ये है कि कभी रात में दो बजे, कभी रात में तीन बजे, कभी रात में बारह बजे, इस समय पे मैं मजबूर होकर जब घर पर आ रहा हूं दोस्तों, स्टूडियो में आ रहा हूं, तब आपके लिए क्लास रिकॉर्ड कर रहा हूं। तो जब समय मिल रहा है मैं तब आपके लिए क्लास रिकॉर्ड कर रहा हूं, क्योंकि ताकि कम से कम एक सेशन आपको पर डे कम से कम मिलता रहे, है ना। तो इस तरह से, लेकिन हाँ जैसे जैसे थोड़ा सा भी समय अब ठीक है, अब लगभग सब कुछ ठीक हो चुका है, अब समय लगभग अब मुझे मिलना चालू हो जाएगा। तो जैसे ही समय वापस से अपने फेवर में आएगा वैसे आपकी सभी क्लासेस फिर से शेड्यूल में आ जाएगी, ठीक है ना।
अभी बीच में मैंने आप लोगों से बोला था, बीच में भी आप लोगों से हालांकि बोला था कि लगभग अब सभी क्लासेस अपने टाइम पर हो जाएगी, लेकिन समय का भी कुछ बोलकर नहीं आता है, अचानक से कुछ ना कुछ काम निकल ही जाते हैं दोस्तों और जाना ही पड़ जाता है कभी-कभी, तो इस कारण से कोई क्लासेस आपके टाइम पर नहीं हो पाई, उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ। लेकिन कोशिश हमारी अब भी जारी है आपके लिए मैक्सिमम लेक्चर जितना भी पॉसिबल हो पाएगा, एक तो आपको पर डे मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन दो या तीन धीरे धीरे कोशिश करके और डेली आपको वही चार सेशन आपको पर डे देने का मैं पूरा प्रयास फिर से करूंगा और बहुत जल्दी हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, मिलेंगे अगले सेशन में, आज बस यहीं तक। Thank you, thank you so much.